Hello students, welcome to channel sabkuchknow. आज आप लोग पढ़ेंगे class 9th Ncert math का प्रश्नावली 10.5 के लिए इंट्रोडक्शन। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रश्नावली 10.4 का पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए, इस exercise 10.5 को सॉल्व करने से पहले आप लोगों को इसमें कुछ प्रमेय जानना है, कुछ प्रमेय को प्रूव भी करना है और इस प्रमेय को आप लोग याद रखेंगे तभी आप लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर देखिए, यहाँ पर प्रमेय 10.9 दिया हुआ है, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। इसको अब हम लोग कैसे पहले एक फिगर बना के समझते हैं। मान लीजिए ये कोई वृत्त दिया हुआ है जिसका केंद्र ओ है। कह रहा है कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। अब वृत्तखंड किसको कहते हैं हम लोग? इस वृत्त में कोई भी दो बिंदु लेके, जैसे मान लीजिए हमने ए और बी ले लिया और इन बिंदुओं को मिला के एक रेखा खींच देंगे। मान लीजिए हमने एक दो बिंदु वृत्त पर ले लिया और उसको हमने मिला दिया, तो अब ये जो रेखा खंड हमने खींचा है इसमें देखिए वृत्त दो भागों में बट गया है, प्रत्येक भाग को वृत्त खंड कहते हैं। ये लघु वृत्त खंड होता है, ये दीर्घ वृत्त खंड होता है। तो यही प्रमेय क्या कहता है, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। अब एक ही वृत्तखंड के कोण मतलब या तो इस वृत्तखंड में कोण बने हो या तो इस वृत्तखंड में बने हो। एक ही वृत्तखंड में जितने भी कोण बनेंगे बिंदुओं पर वृत्त के वो बराबर होंगे। कैसा, हम लोग फिगर बना के समझते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पर एक बिंदु कोई दे दिया हो P, और यहां पर मान लीजिए एक और कोई बिंदु ले लेते हैं, और P को हमने क्या किया, एक ही वृत्तखंड के कोण। अब वृत्तखंड के मतलब ऐसे हम लोग बनाएंगे कोण को, ये कोण मान लीजिए बन गया। तो कह रहा है कि एक ही वृत्तखंड में एक और मान लीजिए कोण हम लोग बना लेते हैं, यहां कोई कोण बना लेते हैं। मान लीजिए कोई बिंदु हमने Q लिया, उस पर भी कोण बना लेते हैं ऐसे। तो जो ये कोण बनेंगे, देखिए P और Q पर जो कोण बने हुए हैं यही कह रहा है कि बराबर होंगे। इस तरह के जो कोण बनेंगे एक ही वृत्तखंड के कोण, एक ही वृत्तखंड पर देखिए एक ही वृत्तखंड ये बनेगा, जो ये आधार जो होगा दोनों मतलब जितने भी कोण बनेंगे सबका आधार सेम रहे, एक ही वृत्तखंड में रहे और वृत्त के बिंदुओं पर ही रहे, न तो नीचे न तो ऊपर। तो इन कोण, ये जो भी कोण होंगे ये कोण क्या होंगे, आपस में बराबर होते हैं, ये कह रहा है। जैसे मान लीजिए कोई एक वृत्त दिया हुआ है, यहां पर कोई हमने खींच लिया है ऐसे, जीवा इसको कहते हैं। तो जीवा के द्वारा अब मान लीजिए ऐसे कोण बना हुआ है, ऐसे कोण बना हुआ है, ऐसे बना है, ऐसे बना है, तो ये सभी जो कोण होंगे, ये जितने भी कोण बने हुए हैं एक ही वृत्तखंड में, देखिए आधार सबका सेम है, तो ये सभी क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं। वही यहाँ कहा है कि ये जो दोनों कोण हैं ये बराबर होंगे, जो भी कोण बनेंगे। तो कैसे हम लोग इसको प्रूव करेंगे, अब ये देखते हैं हम लोग। तो देखिए इसको हम लोग यहां से हटाते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको प्रूव करेंगे। सबसे पहले हम लोग लिखते हैं ज्ञात है। ज्ञात है में हम लोग क्या लिखेंगे, वृत्तखंड दिया हुआ है और उसमें एक ही वृत्तखंड में दो कोण दिया हुआ, तो वही हम लोग लिखेंगे एक ही वृत्तखंड के कोण, एक ही वृत्तखंड के कोण कौन कौन से कोण है, ये और ये, तो इसका नाम लिखेंगे A P B, A P B तथा कोण ए क्यू बी। सिद्ध क्या करना है इसको लिखते हैं। सिद्ध करना है हम लोग लिखेंगे ये बराबर होते हैं, मतलब ए पी बी जो होगा, कोण ए पी बी जो होगा बराबर होगा किसके, कोण ए क्यू बी के। इसमें भी हम लोगों को रचना करना होगा। रचना देखिए क्या करेंगे हम लोग, अभी आप लोगों ने पढ़ा था ये कि किसी चाप के द्वारा केंद्र पर बना कोण उसी चाप के द्वारा वृत्त के किसी शेष भाग में बिंदु पर बने कोण का दो गुना होता है। तो यही हम लोग करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, ए को ओ से मिला देंगे और बी को भी ओ से मिला देंगे। लिखेंगे केंद्र ओ को ए तथा बी से मिलाया।
अब हम लोगों ने क्यों मिलाया है इसको आप लोग ध्यान देंगे तो हम लोगों को ये प्रमेय मिल जाएगा। देखिए ये चाप के द्वारा केंद्र पर बना कोण हो रहा है। देखिए इस चाप ए बी के द्वारा केंद्र पर जो बना कोण होगा, इसी चाप के द्वारा देखिए यहाँ भी कोण बढ़ रहा है इस वाले त्रिभुज में, तो इसका ये कितना होता है, दो गुना होता है। तो वही हम लोग लिखेंगे, हम लोग लिखते हैं उपपत्ति। अब देखिए उपपत्ति में हम लोग क्या करेंगे, आप लोग जानते हैं इसी चाप के द्वारा केंद्र पर ये बना कोण है और इसी चाप के द्वारा देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर बना हुआ कोण है, तो ये वाला दुगुना होता है इसका। इससे पहले वाले प्रमेय में आप लोगों ने पढ़ा था, तो हम लोग वही लिखेंगे, लिखेंगे लिखेंगे चूंकि एक ही चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण वृत्त के शेष भाग में किसी बिंदु पर बने कोण का दुगुना होता है, इसलिए देखिए दुगुना होता है तो हम लोग कैसे लिखेंगे, जो ये केंद्र वाला कोण है ए ओ बी, हम लोग लिखेंगे इसलिए कोण ए ओ बी बराबर दो गुना होता है किसके, इस वाले के, देखिए ए पी बी के, ए पी बी, इसको हम लोग बना लेते हैं समीकरण फर्स्ट। तथा अब देखिए यही फिर से ध्यान देंगे हम लोग, यही जो चाप के द्वारा केंद्र पर बना कोण है, इसी चाप के द्वारा देखिए इधर भी बना है ये कोण, देख सकते हैं आप लोग ये वाला कोण, तो ए ओ बी के बराबर होगा, लिखेंगे तथा कोण ए ओ बी बराबर कौन सा होगा, इसका भी दो गुना होगा, दो कोण A Q B, A Q B, इसको बना लेते हैं हम लोग समीकरण दो। अब देख सकते हैं आप लोग समीकरण एक व दो से जब किसी भी समीकरण का बायां पक्ष बराबर हो तो हम लोग दायां पक्ष भी बराबर कर देते हैं। लिखेंगे समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से बायां पक्ष बराबर है, हम लोग दाएं वाले को बराबर करेंगे, लिखेंगे दो कोण ए पी बी बराबर दो कोण ए क्यू बी, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, कोण ए पी बी बराबर कोण ए क्यू बी। यही हम लोगों को प्रूव करना था। देखिए ए पी बी बराबर ए क्यू बी, यहां लिखेंगे प्रूव्ड। तो इस तरह से आप लोगों को प्रमेय को सिद्ध करना है और इसको याद भी रखेंगे। किसी चाप के द्वारा केंद्र पर बना कोण उसी चाप के द्वारा वृत्त के शेष भाग में बने कोण का दुगुना होता है। एक प्रमेय ये याद रखेंगे। और ये एक ही वृत्त खंड के कोण बराबर होते हैं, एक ही वृत्त खंड में वृत्त पर जितने भी कोण बनेंगे सब एक दूसरे के बराबर होंगे। अगर इसको हम लोग 30 अंश कहते हैं तो ये भी 30 अंश होगा, इसको 50 कहेंगे तो ये भी 50 होगा। इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। बाकी के बचे हुए प्रमेय को आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।